गुण बॉर्णिक फ्रेंड्स एक्जाम गुरू यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है मैं परदी आज की वीडियो हमारी 2.3 की है 2.2 तक मैं औरेडी बना चुका हूँ अगर आपने नहीं देखी है तो आप उसे पहले देख ले उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो फ्रेंड 2.2 तक आपकी कंप्लीट हो गई थी 2.3 आज हम स्टार्ट करते हैं चलिए आई शुरू करते हैं मैं हिंदी इंगलिस दोनों मेडियम में इसको कनवर्ट करूंगा देखें डिवाइड दा पॉलिमल पी एक्स बाय दा पॉलिमल जी एक्स दोनों निकालने हैं ठीक है पहला कोश्टिन आपको क्या दे रखा है एक्स की क्यूब माइनस 3x स्कूर प्लस 5x माइनस 3 और डिवाइड किसे करना है x स्कूर माइनस 2 चलिए आईए शुरू करते हैं देखें जैसे ही दे रखा है तो मैंने आपको पता है था जब भी आप question करें सबसे पहले single single digit को equal करा करें यानी कि यहां आपको दे रखिए x की cube यहां x square यहां x के उपर 3 power है यहां x के उपर खाली 2 power है तो आप क्या करोगे सबसे पहले इसकी power 3 करने के लिए हमें x से multiply करना पढ़ेगा ठीक है तो इस x की multiply multiply इस दोनों में करोगे तो आ जाएगा x की cube और x की 2 में करेंगे तो 2x minus है तो minus का ओके फर्स step ही हो गया फिर क्या करोगे आप इनके sign change करोगे इसमें sign change जैसे देखिए यहाँ पर कुछ नहीं है तो positive निसानों का plus का इसको हमें negative करना है minus का और यह plus का है तो इसको हम क्या कर देंगे plus का कर देंगे ठीक है पहला हम इसा cancel हो जाता है अब देखिए minus का 3x square और यहाँ पर 2x है यानि की power 2 है नीचे power 2 वाला कोई नहीं है तो आप इसको ऐसे ही same to same उताल लेंगे ठीक है यह 5x और यह plus का 2x जुड़ जाएगा 7x हो जाएगा 3 का 3 भी आप उताल लो भी ठीक है फ्रेंड आप क्या गरोगे आप देखिए minus का 3x square यहाँ खाली x square है तो यहाँ पर कमी है minus के 3 की क्योंकि यहाँ पर x square तो same हो गया बट minus 3 नहीं है तो minus के 3 से multiply करेंगे minus का 3x square आजाएगा minus की 3 की minus के 2 से करोगे plus का 6 आजाएगा क्योंकि minus minus plus होता है multiply में sign change कर दे यह आपका हो जाएगा plus यह हो जाएगा minus पहला cancel 7x का 7x दोनों minus के है 9 आगे आप divide नहीं कर सकते हो क्योंकि यहाँ पर खाली x है यहाँ पर x square है जब यहाँ पर x की छोटी power आ जाए यहाँ बड़ी power रहे तो फिर divide आगे नहीं करते हैं तो यह आपका हो गया successful यानि की reminder ठीक है हिंदी में successful और यह आपका हो गया question हिंदी में भागफल ठीक है किलिए रहे हैं तक फ्रेंड चलिए आईए अगला question करते हैं अगला question देखिए क्या दे रखा है ओके फ्रेंड देखिए second आपका दे रखा है इसका x देखो question में आपको दे रखा है x की 4 माइनस 3 x square प्लस 4 x प्लस 5 डिवाइड किससे करना है x square प्लस 1 माइनस x तो हम इसको क्या करेंगे पहले order में लिखेंगे order में मतलब पहले square वाली फिर x वाला नंबर फिर बीना x वाला ठीक है तो देखिए मैंने इसको question उतार लिया है यह इस तरीके से कुछ हो जाएगा ठीक है friend चलिए यह x दिया है ठीक है आप n मत समझिएगा इसको हम उसी तरीके से करते हैं यहाँ पे x की power 4 है यहाँ x square है यानि कि x की square कम है x की square से हमें इसको multiply करना पड़ेगा x की square से करोगे तो क्या आएगा x की 4 और x square की x में करोगे x की cube x square की 1 में करोगे plus x square ठीक है अब क्या करेंगे हम इन सब के sign change करेंगे तो देखिए sign change करेंगे यह minus हो जाएगा यह plus और यह भी minus पहला cancel हो गया अब देखिए यहाँ पर x की cube है पर उपर x की cube नहीं है तो सबसे पहले हम x की cube वाला संख्या लिखेंगे ठीक है सबसे पहले हम जो बड़ी power होती है उसको लिखते है हमने x cube लिख दिया अब देखिए यहाँ पर minus का 3x square minus का 1x square तो हो जाएगा minus का 4x square ठीक है repeat कर रहा हूँ यह मैंने अच्छा आप इसको इधर और इसको इधर भी लिख सकते थे ठीक है क्योंकि power की नीचे same power वाला भी ल उतार दो फिर वही step यहाँ पर power 3 यहाँ पर power 2 एक कम है तो x से multiply करेंगे x की cube x की x में करेंगे तो क्या आएगा x square ओके फ्रेंड ठीक है तो देखिए x की जब मैंने minus x से करी तो minus का x square x की 1 से करूँगा तो plus का x आ जाएगा फिर आप sign change करेंगे यह x है मैं दुबारा बता आप n मस समझेगा सबके sign change कर देंगे सबके sign change करने में यह minus का आ जाएगा यह plus का और यह minus का पहला cancel 4 x square minus का है x square यह 1 x square माना जाएगा ठीक है यह 4 x square है यह 1 x square है दोनों घट जाएगे 3 x square बचेगा minus का ऐसा मस सोचेगा x square से x square cancel करके आप खाली 4 लिग दो नहीं यह 1 x square है इसको घटाना पड़ेगा ठीक है चार में से 1 गया 3 बचा 4 x में से 1 x गया तो यहाँ पर भी 3 x बचा और प्लस में 5 का 5 ओके अब फिर देखिए यहाँ पर 3 x square दे रखा है और यहाँ पर खाली x square है वो भी negative तो हमें करना पड़ेगा minus के 3 से minus के 3 से करोगे minus का 3 x square हो माइनस के 3 की minus के x से करोगे तो माइनस माइनस प्लस का 3 x हो जाएगा माइनस के 3 की plus के 1 में करोगे तो माइनस का 3 आएगा sign change कर दो sign change करोगे यह positive यह negative और यह plus का पहला cancel दूसरा cancel 5 और 3 एट आपका बचा यह हो गया आपका सेसफल यानिक reminder और यह हो गया आपका भागफल ठीक है यह reminder हो गया और यह आपका question ठीक है friend I hope आपको समझ में आया होगा चलिए आते हैं अगले question पर देखे friend आपको अगला question दे रखा यह ठीक है question में आपका लिखा था 2 minus x square मैंने इसको फिर देखिए question क्या लिखा था 2 minus x square तो इसको सही से लिखेंगे according to power तो पहले minus x square आएगा बाद में 2 ठीक है x की 4 minus 5x plus 6 तो दीखें मैंने question उतार लिया यह रहा अब हम करते हैं यहाँ x की 4 है यहाँ minus x square है सबसे पहली बात तो एक minus का निसान आपको दिख रहा होगा फाल तो minus करने के लिए minus करेंगे x की power 4 है x की power 2 है तो यहाँ x square आ जाएगा करिए minus से minus cancel हो जाएगा plus हो जाएगा और plus होके आपका आएगा x की power 4 ठीक है तो plus आपको लिखने की जोर्थ है निए ऐसे minus के x square की plus के 2 से करोगे तो आएगा minus का 2x square ठीक repeat करता हूँ minus मैंने क्यों लिया क्योंकि यहाँ पे plus है और यहाँ minus है तो यहाँ भी plus लाने के लिए minus है और एक और minus से कर देंगे तो minus से minus cancel हो जाता है minus का x square minus का x square plus का x की power 4 minus का x square in 2 में 2 minus का 2x square sign change करेंगे यह minus यह positive पहला cancel हो जाएगा यह ऐसा कैसी उतार लेंगे क्योंकि उपपर x square है नहीं फिर minus का 5x और plus का 6x का 6x 6x खाली ठीक है फ्रेंड यहाँ तक क्लियर है आगे देखिए तो अब आप देखोगे है यहाँ 2x square है यहाँ minus x square है तो मुझे minus के 2 से ही करना पड़ेगा ठीक है तो minus के 2 से करूँगा तो आएगा फिर minus से minus cancel हो जाएगा plus का 2x square minus के 2 की plus के 2 से करूँगा तो minus का 4 ठीक फिर sign change करेंगे यह minus यह plus पहला cancel आपका बचा यहाँ पे 5x दोनों plus के हैं यह plus का हो गया 10 यह आपका आगया sales फल ठीक है यानि की remainder और यह आपका आगया भाग फल ठीक है I hope आपको clear हुआ होगा चलिए चलते हैं अगले question पर question number 2 दे रखा है आपका देखिए दूसरे का question number first करेंगे अब हम क्या दे रखा है check whether the first polynomial is a factor of the second polynomial by the dividing second polynomial by the first polynomial आपको बताना है कि पहला बहुपद दूसरे बहुपद को संपून रूप से यानि की perfectly divide कर देता है ठीक है हमें कैसे पता लगेगा कर देता है नहीं कर देता जब आप दो पार्ट दियेते इसमें ठीक है आपने देखा होगा जैसे देखिए टी स्क्वेर माइनस 3 फ्रिक कोमा एक पार्ट यह हो गया GX फिर 2T की 4 प्लस 3T की Q माइनस 2T स्क्वेर माइनस 90 माइनस 12 यह दे रखा है दूसरा पार्ट PX तो इससे इसको divide करना है अगर आपका इसे divide करके 0 आता है तो इसका मतलब यह divide हो जाएगा एक बहुपद दूसरे बहुपद से divide होता है ठीक है नहीं आता तो नो लिख दोगे चलिए करते हैं उसी तरीके से करना है इसको यहाँ पर 2T की 4 है यहाँ खाली T की 4 है तो सबसे पहले क्या कम है यहाँ पर 2 कम है और T का स्क्वेर कम है तो 2T की स्क्वेर से हम मंटिप्लाई करेंगे जो हो 6T का स्क्वेर आ जाएगा बीच में मैंने क्यों छोड़ दिया क्योंकि यह क्यूब वाला है क्यूब वाले के नीचे क्यूब वाला ही लिखना चाहिए था क्यूब वाला है नहीं इसलिए मैंने छोड़के स्क्वेर के नीचे स्क्वेर वाला लिख दिया ठीक है अब आप स 2t square प्लस का 60 square घड़ जाएगा प्लस का 40 square बचेगा माइनस का 90 माइनस का 12 सारे एक साथ ही उतार लेते हैं आगी दिक्कत नहीं होगी अब देखें यहां 3t की square है क्यूब है यहां खाली t का है सबसे पहले तो 3 कम है और फिर एक t कम है ठीक है करिए तो जाएगा 3t की cube 3t की 3 से करोगे तो माइनस का 90 ओके फिर आप sign change करो यह माइनस का यह प्लस का cancel यह भी cancel हो गया आपका बचा 4t का square माइनस 12 ठीक है फ्रेंड अब यहां पे t का square है यहां t square है पर यहां 4 है यहां 4 नहीं है तो यहां पर आप प्लस का 4 लिख दीजिए 4 से multiply करोगे इसको तो 4t का square 4 से 3 को करोगे माइनस का 12 sign change कर दोगे माइनस प्लस यह भी cancel यह भी cancel आपका remainder आए 0 अगर remainder आपका 0 आता है इसका मतलब पहला भवपत दूसरे भवपत को divide कर देता है ठीक है पहला polynomial दूसरे polynomial को divide करता है clear है friend देखे friends अगला question यह मैंने सारे question कर दिये थे बट record नहीं हो पाया था ठीक है इस वज़े से दुबारा मुझे बताना पट रहा है वो recording नहीं हो पायी थी किसी वज़ा से चलिए खेर यह मैंने सब कर दी है अभी अभी ठीक है मैं आपको बता देता हूं दुबारा कैसे मैं देखे थर्ड question दे रखा था आपको x की cube प्लस 3x प्लस 1 डिवाइड करना था किसको 3x की power 4 प्लस 5x की cube माइनस 7x square प्लस 2x प्लस 2 को तो अब हम क्या करेंगे जैसे आपने देखा यहाँ पर 3x की 4 है यहाँ पर खाली x square है तो यहाँ पर आपने देखा क्या है 3x square से हो जाएगा ठीक है 3x की 2 से जब हम इसकी multiply करेंगे तो 3x की 4 आ जाएगा मैंने आपको बताया था पहला तो हमें इसा सेम ही आता है फिर 3x square की 3x से करोगे तो 3 3 जा 9 x square और 1x x की cube 3x square की 1 से करोगे तो 3 की 1 में करोगे 3x square ठीक है फिर यह आपका हो गया सबके sign change कर दिये पहला cancel हो गया यह plus का 5 है यह minus का 9 है घट जाएंगे minus का 4 बचेगा उसके बाद यह 7 minus का यह minus के 3 तो जुड़ जाएंगे minus का 10 हो जाएगा अब उसके बाद क्या हुआ अगले मैंने दोनों सेम उतार दिये अब आप देखो यहा minus का 4x की cube है यहाँ खाली x square है तो पहले तो एक minus 4 कम है और 7 में power 3 है यहाँ 2 है तो 1x भी कम है ठीक है तो minus के 4x से multiply करेंगे minus के 4x से इन तीनों को multiply करेंगे जब हम x square को करेंगे तो minus और यहाँ plus तो minus आजाएगा minus 4x की cube minus 4x की plus के 3 से करोगे तो 4 3 जा 12 तो यहाँ आजाएगा minus के 12x square और फिर जब इस 2 की 1 में करोगे तो 2 बन जा sorry minus के 4x की 1 में करोगे तो minus का 4x तीनों के sign change हो जाएंगे लिबीट कर रहा हूँ minus 4x की पहले x square में करा तो minus के 4x की cube minus के 4x की 3x में करा तो 12x square minus के 4x की 1 में करी तो minus के 4x तीनों के sign change कर दिये पहले वाला cancel हो गया minus का plus का तो plus का बचेगा घटके 2x square यह भी plus यह भी plus जुड़ जाएंगे 6x और 2 का 2 फिर यहां पर 2x है यहां पर खाली x है ठीक है यहां 2x square है यहां खाली x square है तो 2 से multiply करेंगे plus का 2 हो गया अब इस plus के 2 की इन दोनों में करेगा तो क्या आएगा 2x square plus 6x plus 1 देखो यही लिखा है 2x square plus 6x plus 2 ठीक है 2 अंजा 2 2x square plus 6x plus 2 तीनों के sign change यह भी तीनों cancel आपका आगया यह 0 ठीक है friend चलिए यह मैंने पूरे size की question कर दिये ठीक है मैंने भी record कर रहा था बढ़ यह हो नी पाई वो इसमें सारे note हो गई बस चलिए देखिए तीसरा question दे रखा है x की 5-4x की cube plus x square plus 3x plus 1 को divide करना है x की cube minus 3x plus 1 से same way step x की 5 है यहां x की square है cube है 2 कम है तो क्या करेंगे हम x square से करेंगे x square से multiply करेंगे x की 5 आ जाएगा x square की 3 से करेंगे तो 3x की cube आ जाएगा वो भी minus का x square की 1 में करेंगे तो plus का x square तीनों के sign change कर दो ये minus ये minus था तो plus ये plus था तो minus पहला cancel ये दोनों घट जाएंगे चार में से 3 गया एक बचेगा बड़ा निसान minus का है तो minus वाला जाएगा x की cube की cube आ गई आगे minus का x square plus का cancel हो गया 3x plus 1 सेम उतार दिया अब यहाँ x की cube है यहाँ खाली x की cube है बट minus की है तो minus के 1 से करेंगे minus के 1 से करेंगे 3ों को तो सेम आ जाएगा sign change हो जाएगे बस यह हो जाएगा minus x की cube minus minus plus 3x और ये minus का 1 sign change करा cancel ये भी cancel पर ये 1 और 1 2 हो गया इसका मतलब ये जो होगा no होगा no क्यूं होगा क्यूंकि second question में आपको बोला था आपको बताना है कौन सा poniomal जो है वो पूरे तरीके से divide कर देता है पहले वाले में successful 0 आया reminder 0 आया तो divide कर देता है ठीक है second वाले में भी 0 आया था तो उसमें भी divide कर देता है पर third वाले में 0 नहीं आया 2 आया तो इसका मतलब भी proper divide नहीं करता है तो यह answer हो जाएगा no ठीक है friend उसके बाद तीसरा question है तीसरा question देखिए तीसरे question में सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा जैसे question दे रख्था हमें read कर देता हूँ obtain all the zeros of 3x की 4 plus 6x की cube minus 2x square minus 10x minus 5 two zeros दे रख्ये है root के अंदर 5 by 3 और minus के root के अंदर 5 by 3 और आपके सारे zeros निकाल ले है सबसे पहला step क्या करोगे आप जो zeros दे रख्ये हैं उनको x के साथ लिखोगे minus का है तो minus में लिखो plus का है तो plus में लिख दो x minus root के अंदर 5 by 3 x plus root के अंदर 5 by 3 स्कल्टू में 0 तीक है फिर आपको पता होगा यह formula होता है a plus b a minus b स्कल्टू a square minus b square तो इसी तरीके से यह देखो a plus b a minus b यहाँ भी same formula लग जाएगा a square minus b square का a square minus b square x का square और इसका square करा equal to में 0 इस square से root cancel आपका बच्चा x square minus 5 अपोन में 3 ठीक है equal to में 0 बटे में एक लगा के LCM ले लेंगे LCM आजाएगा 3 cross multiply 3 x square 1 5 जा 5 equal to में 0 3 divide में इधर आएगा multiply में 0 की जब हम 3 से multiply करेंगे तो 0 ही आएगा आपका बच्चा 3 x square minus 5 यह आपका कहलाएगा g x ठीक है अब आप क्या करोगे इस से question को divide करोगे जो आपको book में दे रखाता लिखाता 3 x की 4 plus 6 x cube minus 2 x square minus 10 x minus 5 इसको आप divide करोगे इस से ठीक है तो देखिए कैसे divide करोगे जैसा भी तक सारे question divide करें आपने वैसे ही करना है यहाँ 3 x की 4 है और यहाँ पर 3 x square है तो 3 तो है पर x की 2 कम है x की 2 से multiply करी x की 2 से करोगे तो यह हो जाएगा 3 x की 4 फिर x square की 5 से करेंगे तो आएगा minus के 5 x square ठीक है उसके बाद आप दोनों के sign change कर दो यह आपका minus है positive था तो नेगेटिव हो जाएगा यह negative था positive हो जाएगा sign change करें पहला cancel हो जाता है cube वाला same का same उतार दिया 6 x की cube अब आपका क्या बच्चा square वाला यहाँ minus का 2 x square है यहाँ पर plus का 5 x square है तो minus का 2 plus का 5 घट गया तो plus का 3 x square बचा और बाकी के minus के 10 x minus का 5 हमने यह same उतार लिया ठीक है उसके बाद क्या करेंगे जब यह आपका same उतार गया ठीक है तो अब देखो यहाँ पर 6 x की cube है यहाँ पर 3 x square है यानि कि एक तो 2 से multiply कर दो तो 6 हो जाएगा और उसके बाद यहाँ पर 3 power है यहाँ दो है तो 1 x भी लगाना पड़ेगा यानि कि 2 x से multiply करेंगे 2 x से multiply करी इसको तो 6 x की cube हो गया और 2 x की 5 से करेंगे तो minus का 10 x हो गया दोनों के sign change करेंगे यह cancel हो गया यह cancel हो गया आपका बच्चा 3 x स्क्यार minus का 5 ठीक है क्योंकि minus का 10 plus का 10 cancel अब यहाँ 3 x स्क्यार है और यहाँ पर भी 3 x स्क्यार है तो हम करेंगे plus के 1 से plus के 1 से करोगे तो same ही उतर जाएगा 3 x स्क्यार minus 5 ठीक sign change यह minus यह plus cancel cancel 0 जब आपका यह 0 आजाएगा answer ठीक है मैंने आपको पहली बताये थे बहुत important exam में पक्का आएगा ही आएगा उसके बाद जो आपका भागफल आया था ठीक है question आया था x स्क्यार प्लस 2 x प्लस 1 इसके factor कर में है आप यह लिए इसको मैंने यहाँ उतार दिया x स्क्यार प्लस 2 x प्लस 1 इक्वल टू में 0 किलियर हैं तक अब क्या गरोगे आप जैसे आपने देखा x स्क्यार यहाँ पे 2 x और यहाँ 1 है तो इसको हम टुकडे करेंगे इसके part करेंगे x प्लस x लिख देंगे क्योंकि x प्लस x 2 x होगा और एक एक की मंटिप्लाई करेंगे तो एक ही आएगा अब क्या हुआ इसमें से common आया x यहाँ x बचा x चला गया तो यहाँ बचा 1 यहाँ से कुछ भी common नहीं है तो 1 लिखेंगे बाकी सारा same उतार देंगे दोनों same है question अभी तक हमारा सही करा गया है एक बार यह लिखा और बचा हुआ जो है वो लिख दिया ठीक है उसके बाद क्या करेंगे हम इसको 0 के बराबर और एक बार इसको 0 के बराबर प्लस का 1 है इधर आएगा माइनस का 1 यह भी प्लस का 1 है इधर आएगा माइनस का 1 तो यह आपका आंसर आ गया x is equal to minus 1 और x is equal to minus 1 तो all zeros बोले थे all zeros में क्या होगा सभी सुन्यांक क्या हो जाएंगे minus 1 minus 1 और यह दो आपको question में दिये थे तो यह total 4 सुन्यांक होंगे ठीक है friend किलियर है और देखो 4 सुन्यांक होंगे ठीक है 4 है ना तो इसके 4 ही सुन्यांक निकलेंगे ठीक है चलिए ओके friends अब हम करते है question number 4 देखिए 4 में क्या दे रखा है आपको 4 में दे रखा है उन्दा dividing x की cube minus 3x square plus x plus 2 by a polynomial gx उन्दी question टर रिमेंडर were x minus 2 and minus 2x plus 4 respectively find the gx आपको इसमें क्या है सेसफल दे रखा है ठीक है भागफल दे रखा है और आपको क्या निकालना है और भाज्य दे रखा है आपको निकालना है कि divide करके इसका क्या आएगा ठीक है तो देखो सबसे पहले आपको पता है हमने formula पढ़ा है तो आर एक्स दे रखा है माइनस का 2x plus 4 तो according to mathematics क्या होता है आप जो संक्या इधर पहले है उसको इधर लाएंगे तो x की cube माइनस 3x square प्लस x plus 2 सेम उता रहा माइनस का 2x था इधर आएगा प्लस का प्लस का 4 था इधर आएगा माइनस का किलियर नहीं तक यहाँ पे आपका क्या बचा qx into में x minus 2 सौरी gx into में x minus 2 ठीक है अब आप देखो x की cube का x की cube 3x square का 3x square x और 2x 3x 2 और माइनस 4 माइनस का 2 घट जाएगा यह multiply में इधर आएगा divide में यानि कि gx निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा इस से इसको divide करना पड़ेगा ओके तो divide करते हैं चलिए यह देखिए बाहर लिखा इसको हमने अंदर लिखा अब आप देखो जैसे divide करेते हैं वही rule लगेगा x की power 3 है यहाँ पर x है यानि x square कम है तो x square से multiply करेंगे इसकी x square में दोनों की कर दो इसमें करेंगे तो x cube आएगा x square की minus 2 में करेंगे minus 2 x square आएगा दोनों के sine change यह minus यह plus पहला cancel हो गया minus का 3 x square plus का 2 x square घट जाएंगे 3 में से दो गया 1 x square बचेगा मैंने पहले ही बताया था एक लिखने की जोड़त नहीं होती है minus का बड़ा है इसलिए minus का निसान आएगा 3 x minus 2 उतार लिया same ठीक है उसके बाद क्या करोगे आप अब देखो यहाँ पर आपका बचा minus x square और यहाँ पर दे रखा है minus का प्लस का खाली x तो यानि कि एक तो minus minus false 2 है तो minus लगाएंगे यहाँ x की 2 है यहाँ x अकेला है तो एक x भी लगाएंगे यानि कि हम multiply करेंगे minus के x से minus के x से इन दोनों को करेंगे तो यह हो जाएगा minus का x square यह हो जाएगा plus का 2x ठीक है sign change पहला cancel plus का 3 minus का 2x घड़ जाएगा तो plus का x बचेगा minus का 2 बचेगा अब यहाँ पर x है और यहाँ पर भी x है तो 1 से करेंगे ठीक है तो हमने क्या करा plus के 1 से करा 1 से करेंगे तो same आ जाएगा सेम उतारा sign change यह भी cancel यह भी cancel आगया 0 यानि कि आपका जो gx की value आई है क्या आई है x square minus x plus में 1 ओके चलिए अब हम करते हैं question number 5 पाचवा देखिए पाचवा question आपको दे रखा है given example of the polynomial px, gx, qx, rx satisfies the division algorithm आपको इस situation के हिसाब से उनको satisfy करना है px, gx, qx, rx कुछी भी आप value रख सकते हो satisfy करना है आपको ठीक है पहला दिया है px बराबर में qx देखिए px बराबर में qx तो मैंने क्या अगर आप px को माल लिया ये उसके बाद मैंने gx को माल लिया 2 ठीक है देखो मैं इसको करके दिखा देता हूँ चलो देखिए जैसे हमने px माल लिया 2x square minus 2x plus 14 qx मैंने निकालना है इसको मैंने माल लिया क्या 2 यानि कि हमने formula पढ़ा है px is equal to qx gx plus rx यही पढ़ा है न px को क्या माना था हमने px को माना था 2x square minus 2x plus 14 2x square minus 2x plus 14 gx की value मैंने निकालना क्या है gx निकालना है qx निकालना है आपको निकालना है qx तो qx का qx ले लिया gx को 2 माल लिया r को 0 अब यह हट जाएगा multiply में इदर आके divide हो जाएगा divide करोगे तो क्या आ जाएगा 2 से कॉमल लेके काड़ दो या तो आप सीधा तीनों के बटे में आ जाएगा 2x square upon में 2 2x upon में 2 plus 14 upon में 2 तीनों के नीचे अलग-अलग आ सकता है यह बचेगा x square यह बचेगा x और यह बचेगा 7 यह आपकी आ गई gx qx की value तीक है अब satisfy हो जाएगी आप चाहिए रखके देख लो कैसे px की जगा क्या रखना है हमें 2x square minus 2x plus 14 qx की जगा क्या लिखना है x square minus x plus 7 और qx gx कितना था 2 r था 0 multiply करना इसमें यह तो ऐसा का ऐसा ही रहेगा करोगे तो हो जाएगा 2x square minus का 2x plus का 14 देखो दोनों सेम आ गया तो यही तो proof करना था तो इसी तरीके से आप कोई सी भी value कुछ भी रख करके उनको बस proof कर देना है ठीक है अगला दे रखा है qx बराबर में rx इसका second part है देखिए जैसे आपको दे रखा यह qx मैंने क्या करा है let माल लो देखिए second दे रखा है gx मैंने माना x square qx मैंने माना x rx मैंने माना x क्योंकि मुझे qx और rx बराबर proof करना था तो मैंने दोनों ही बराबर value रख ली अब आप formula में put कर दो यह आपकी algorithm method है px बराबर gx into qx plus rx px क्या माना था हमने x square नई qx माना था न क्योंकि यह तीनों मैंने माना थे अब इसको solve करो x square की x से करोगे x सी cube और plus का x यह आपका आगया px होगा equation solve यहाँ पर qx बराबर में rx proof हो गया ठीक है चाहे value रख के देख लो आप देखो px is equal to gx qx plus rx आगे पीछे आप लिख सकते हैं मैं आपको बता रहा हूँ आप लिख सकते हैं ठीक है ठीक है देखिए जैसे px की value क्या निकाली थी हमने x c cube plus x x की cube plus x gx की value क्या थी x square qx की value क्या थी x rx की value क्या थी x अब आपका ये दोनों ही बराबर आएंगे 100% x की x की square में करोगे x की cube plus x अब आप देखो क्या दोनों बराबर आ गए हो गए verify ठीक है तो इसी तरीके से आप कुछ भी value रखके proof कर सकते हो ये second हो गया third भी देख लो रास्ट suppose rx मैंने ले लिया 0 qx ले लिया x gx से ले लिया x square एक second अच्छा rx आपको 0 proof करना है ठीक है ये proof करना है तो मैंने यहां से लिया qx x लिया gx x square rx 1 ठीक है आप px मेरा हो गया x की square sorry x की cube plus 1 अब इसमें put कर दो दोनों side बराबर आ गया हो गया proof देखो आप px की जगा x की cube plus 1 qx की जगा x gx की जगा x qx की जगा x square rx की जगा 1 proof करा हो गया दोनों बराबर ठीक है तो आप इसी तरीके से कुछ भी proof करके आप कुछ भी number लिग के कर सकते हो यह आपको अपनी तरप से करदा था assume वाली थी यानि कि हमें माना ठीक है let होता है let suppose तो यही वाली situation है तो friend I hope आपको समझ में आया होगा 2.3 आपकी exercise खतम हो गई है 2.1 और 2.2 की मैं अलवड़ी वीडियो बना चुका हूँ आप उसे भी देख ले description box में आपको link उसका मिल जाएगा अगर आपको वीडियो परसंद आये तो इसे like करें और subscribe करें ठीक है चलिए okay friends मिलेंगे फिर अगली वीडियो में जैसे भी आपको वीडियो लगी है अपने view जरूर comment box में लिखें